ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं सुषमा श्रीवास। और अब पेश है आज के मुख्य समाचार। दुर्ग जिले में संचालित चंदूलाल चंद्राकर मेमोरियल निजी मेडिकल कॉलेज का शासकीय अधिग्रहण करेगी राज्य सरकार। मुख्यमंत्री ने कहा कि बेमेतरा जिले के गिधवा परसदा में अब हर वर्ष आयोजित किया जाएगा पक्षी महोत्सव। सीबीएसई की दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षाओं की तिथियों की घोषणा की गई और राष्ट्रीय महिला आयोग द्वारा छत्तीसगढ़ पुलिस को कोरोना महामारी और लॉकडाउन के दौरान मरीजों और प्रवासी मजदूरों की मदद करने के लिए सम्मानित किया गया। कोरोना महामारी के खिलाफ देश एकजुट होकर लड़ रहा है। आप भी हमारे साथ सुरक्षा और बचाव के तीन आसान एहतियाती उपायों का संकल्प लें।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
अब समाचार विस्तार से। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने दुर्ग जिले में संचालित चंदूलाल चंद्राकर मेमोरियल निजी मेडिकल कॉलेज के अधिग्रहण की घोषणा की है। श्री बघेल आज कचांदुर गांव में स्वर्गीय चंदूलाल चंद्राकर की प्रतिमा अनावरण कार्यक्रम में शामिल हुए। इस मौके पर उन्होंने कहा, इस निजी मेडिकल कॉलेज के शासकीय अधिग्रहण की प्रक्रिया जल्द ही शुरू होगी। इसके लिए राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में प्रस्ताव लाया जाएगा। मुख्यमंत्री ने बताया कि वर्तमान में इस मेडिकल कॉलेज के संचालन में कुछ दिक्कतें आ रही थीं, जिसकी वजह से कॉलेज प्रबंधन ने उनसे इसे शासकीय रूप से अधिग्रहित करने का आग्रह किया था। छत्तीसगढ़ निजी विश्वविद्यालय विनियामक आयोग का आज सोलहवां स्थापना दिवस है। इस अवसर पर राजभवन में आयोजित समारोह में राज्यपाल अनुसुईया उइके भी शामिल हुई। कार्यक्रम में राज्यपाल ने निजी विश्वविद्यालयों के प्रबंधकों को अभिनंदन पत्र प्रदान कर सम्मानित किया। अपने संबोधन में सुश्री उइके ने उच्च शिक्षा के क्षेत्र में गुणवत्ता बनाए रखने की अपील की। इस अवसर पर राज्यपाल को golden book of world record संस्था द्वारा प्रमाण पत्र भी दिया गया। यह सम्मान उन्हें पिछले वर्ष जुलाई महीने से इस वर्ष छह जनवरी तक राज्यपाल के रूप में दस हजार से अधिक लोगों से मुलाकात कर उनकी समस्याएं सुनने के लिए दिया गया।
मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा है कि बेमेतरा जिले के गिधवा परसदा जलाशय में अब हर वर्ष पक्षी महोत्सव का आयोजन किया जाएगा, जिससे इस क्षेत्र को पूरे देश में पर्यटन स्थल के रूप में पहचान मिलेगी। मुख्यमंत्री ने इस क्षेत्र को लेकर अनेक घोषणाएं की हैं। उन्होंने कहा कि यहां पक्षी जागरूकता और प्रशिक्षण केन्द्र स्थापित किया जाएगा। इसके अलावा छत्तीसगढ़ राज्य जैव विविधता बोर्ड प्रवासी पक्षियों के संरक्षण की योजना भी बनाएगा। यह बात मुख्यमंत्री ने गिधवा परसदा जलाशय में इस वर्ष पहली बार आयोजित हमर चिरई हमर चिन्हारी पक्षी महोत्सव के समापन कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कही। पक्षी विज्ञानियों के अनुसार ठंड के मौसम में हर साल इस क्षेत्र में करीब डेढ़ सौ प्रजाति के प्रवासी पक्षियों का आगमन होता है। पक्षी महोत्सव के तीन दिवसीय आयोजन के दौरान पक्षी विज्ञानियों ने पक्षियों के महत्व के बारे में चर्चा की। साथ ही चित्रकला और प्रश्नोत्तरी स्पर्धाओं का भी आयोजन किया गया। बेमेतरा प्रवास के दौरान मुख्यमंत्री ने जिले के विकास के लिए डेढ़ सौ करोड़ रूपये से अधिक के विकास कार्यों का लोकार्पण और भूमिपूजन भी किया। छत्तीसगढ़ में केंद्रीय बजट को लेकर अलग अलग प्रतिक्रियाएं मिल रही हैं। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने आम बजट को निराशाजनक और लोगों के भविष्य को और अधिक असुरक्षित बताने वाला बताया है। उन्होंने केंद्र सरकार द्वारा रेलवे, एयरपोर्ट और सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियों को निजी हाथों में सौंपने की तैयारी करने का आरोप लगाया है। वहीं स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव ने कहा कि इस बजट में गरीब और मध्यम वर्ग को किसी तरह की राहत नहीं दी गई है। उन्होंने केंद्र सरकार द्वारा स्वास्थ्य के क्षेत्र में करीब दो लाख करोड़ रूपये से अधिक की राशि का प्रावधान किए जाने को अच्छा कदम बताया। श्री सिंहदेव ने कहा कि कोरोना महामारी के बाद पब्लिक हेल्थ केयर को मजबूत करने की जरूरत है। ऐसे में स्वास्थ्य क्षेत्र की बजट राशि में वृद्धि का फायदा मिलेगा। इधर राज्य के वरिष्ठ अर्थशास्त्री डॉक्टर आर के ब्रह्मे ने कहा कि इस बजट में पूंजीगत व्यय बढ़ाने पर जोर दिया गया है, जिसका अर्थव्यवस्था पर सकारात्मक प्रभाव पड़ने की उम्मीद है।
वित्तीय वर्ष 2021-22 के केंद्रीय बजट में वित्त मंत्री ने अर्थव्यवस्था को मंदी से बाहर निकालने के लिए आधारभूत संरचना, स्वास्थ्य में खर्च को बढ़ाने के साथ साथ अनेक नीतिगत सुधारों की घोषणा की है, जिसका अर्थव्यवस्था पर सार्थक प्रभाव पड़ने की उम्मीद है। बजट में लोक व्यय बढ़ाने पर जोर दिया गया है, खासकर पूंजीगत व्यय बढ़ाने पर ज्यादा जोर है। सरकार ने घरेलू उत्पादन को ज्यादा बढ़ाए जाने की वकालत की है ताकि दीर्घकाल में अवसर और क्षमता के निर्माण के द्वारा रोजगार एवं आय बढ़ाया जाए, जिससे अर्थव्यवस्था में विकास को बनाए रखने में सहयोग मिले।
इसी तरह लघु उद्योग भारती के दुर्ग जिला इकाई अध्यक्ष संजय चौबे ने कहा कि इस बजट से देश की आर्थिक स्थिति मजबूत होगी और लघु तथा सूक्ष्म इकाइयों पर भी इसका सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा।
मैं संजय चौबे, अध्यक्ष लघु उद्योग भारती, दुर्ग जिला इकाई। इस बार का जो बजट है निश्चित रूप से देश को आर्थिक स्थिति को मजबूती मिलेगी, सूक्ष्म एवं लघु उद्योगों पर भी इसका सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। सरकार ने बजट में जो इस्पात एवं कपड़ा उद्योग के लिए कच्चा माल पर आयात शुल्क कम करने की घोषणा की है, इससे दोनों क्षेत्रों की समस्याओं का समाधान में सहायता मिलेगी। और सबसे बड़ी बात, इसमें सरकार ने जो लघु एवं सूक्ष्म व्यापारी वर्ग को पुस्तकें रखने की जरूरत नहीं है, इसकी घोषणा की है, तो छह वर्ष से अवधि को कम करके तीन वर्ष कर दिया गया है। इससे लंबे समय तक जो पुस्तकें रखने की आवश्यकता नहीं हुई और यह बजट बहुत ही सराहनीय और देश को आगे बढ़ाने वाला बजट है।
केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने आज केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई की दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षाओं की तिथियों की घोषणा कर दी है। शिक्षा मंत्री ने कहा कि दसवीं और बारहवीं की परीक्षाएं चार मई से शुरू होंगी। आज जारी समय सारणी के अनुसार सीबीएसई की बोर्ड परीक्षाएं चार मई से भाषा की परीक्षाओं से शुरू होंगी और मुख्य विषयों की परीक्षा छह मई से होगी। अंतिम परीक्षा ग्यारह जून को आयोजित की जाएगी। कक्षा बारहवीं की परीक्षा दो पालियों में होगी। पहली पाली सुबह दस बजकर तीस मिनट से डेढ़ बजे तक और दूसरी पाली दोपहर ढाई बजे से शाम साढ़े पांच बजे तक होगी। छत्तीसगढ़ मदरसा बोर्ड द्वारा आयोजित हाई स्कूल और हायर सेकेंडरी पत्राचार पाठ्यक्रम के साथ ही उर्दू परीक्षाओं के आज ऑनलाइन परिणाम घोषित किए गए हैं। स्कूल शिक्षा और अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री डॉक्टर प्रेमसाय सिंह टेकाम ने यह परिणाम जारी किए और उन्होंने उत्तीर्ण परीक्षार्थियों को अपनी शुभकामनाएं दीं। परीक्षार्थी अपने परिणाम बोर्ड की वेबसाइट पर देख सकते हैं। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं। और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। राजधानी रायपुर के प्रमुख स्थानों पर सौ प्रकार के हर्बल उत्पादों की बिक्री मोबाइल वैन के माध्यम से की जाएगी। वन मंत्री मोहम्मद अकबर ने कल अपने रायपुर स्थित निवास कार्यालय से छत्तीसगढ़ हर्बल ब्रांड नाम के उत्पादों के प्रचार प्रसार की बिक्री के लिए मोबाइल वैन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इसमें राज्य लघु वनोपज संघ द्वारा तैयार किए गए शहद, सैनिटाईजर, त्रिफला और गिलोय जैसे उत्पाद बेचे जाएंगे। केंद्र सरकार ने प्रतिष्ठित नारी शक्ति पुरस्कार 2020 के लिए नाम दाखिल करने की अंतिम तिथि 6 फरवरी तक के लिए बढ़ा दी है। केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा महिला सशक्तिकरण में विशिष्ट योगदान के लिए प्रत्येक वर्ष 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर यह पुरस्कार दिए जाते हैं।
राष्ट्रीय महिला आयोग द्वारा छत्तीसगढ़ पुलिस को कोरोना महामारी और लॉकडाउन के दौरान मरीजों और प्रवासी मजदूरों की मदद करने के लिए सम्मानित किया गया है। नई दिल्ली में आयोजित समारोह में केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने यह सम्मान प्रदान किया। अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक पूजा अग्रवाल ने छत्तीसगढ़ पुलिस की प्रतिनिधि के तौर पर यह पुरस्कार ग्रहण किया। राज्य के पुलिस महानिदेशक डीएम अवस्थी ने सम्मान प्राप्त होने पर पुलिसकर्मियों को शुभकामनाएं दी हैं। कोरिया जिले के चिरमिरी में कई जगहों पर आज जमीन में दरारें देखी गई। यह घटना हल्दीबाड़ी इलाके में हुई है। जमीन में दरारें आने के बाद स्टेट बैंक कार्यालय के भवन और कई मकानों की दीवारों पर भी दरारें देखी गई। सूचना मिलते ही South Eastern Coal Fields Limited SECL का बचाव दल मौके पर पहुंचा। सड़क में आई दरारों को भरने के लिए इसमें मिट्टियां डाली गई। वहीं एहतियाती बरतते हुए जिन मकानों में दरारें आई हैं, वहां से लोगों को अस्थायी शिविर में ले जाया गया। साथ ही घटनास्थल के पास यातायात बंद कर दिया गया है। जिला प्रशासन के अधिकारी और कई जनप्रतिनिधि भी घटनास्थल पर पहुंचे। बताया जाता है कि इस क्षेत्र में पहले कुर्सिया अंडरग्राउंड माइंस थी। करीब सोलह साल पहले भी इस इलाके में जमीन में दरारें आने की घटना हुई थी। छत्तीसगढ़ सहित देशभर में कई लोगों से बीमा राशि के भुगतान के नाम पर लाखों रूपए की ठगी करने वाले अंतर्राज्यीय गिरोह का पर्दाफाश हुआ है। रायपुर पुलिस ने इस गिरोह के दो आरोपियों को नई दिल्ली से गिरफ्तार किया है। मूल रूप से बिहार के रहने वाले इन ठगों के पास से अलग अलग बैंकों के डेबिट कार्ड और चेकबुक के साथ ठगी में इस्तेमाल की जाने वाली अन्य चीजें बरामद की गई है। वहीं बस्तर जिले की बोधघाट पुलिस ने फेसबुक में दोस्ती कर लाखों रूपए की ठगी करने के मामले में तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार किए गए ये युवक नेपाली मूल के हैं। इन आरोपियों ने जगदलपुर के एक व्यक्ति से दोस्ती कर उपहार भेजने के नाम पर करीब अट्ठाईस लाख रूपए की ऑनलाइन ठगी की। आरोपियों को दिल्ली से गिरफ्तार कर जगदलपुर लाया गया है। राज्य में संभवतः पहली बार ऐसा मामला सामने आया है, जब बारह वर्ष से भी कम उम्र के किसी बच्चे को दसवीं बोर्ड की परीक्षा में बैठने का मौका दिया जा रहा है। छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल के सचिव प्रोफेसर वीके गोयल ने बताया कि दुर्ग के एक पांचवीं कक्षा के छात्र लिउजोत सिंह अरोरा ने दसवीं की परीक्षा में बैठने की अनुमति मांगी थी। इसके बाद दुर्ग के जिला अस्पताल में इस बच्चे का आईक्यू टेस्ट कराया गया। रिपोर्ट के अनुसार इस छात्र का आईक्यू सोलह वर्ष के किशोर की उम्र के बराबर है। मंडल की परीक्षाफल समिति के सदस्यों ने इसे विशेष प्रकरण मानकर इस छात्र को इस वर्ष होने वाली दसवीं की बोर्ड परीक्षा में शामिल होने की अनुमति दी है। कुछ खबरें संक्षिप्त में। राज्य महिला आयोग की अध्यक्ष डॉक्टर किरणमयी नायक पांच और छह फरवरी को रायपुर स्थित महिला आयोग के कार्यालय में प्रकरणों की सुनवाई करेंगी। ये सुनवाई सुबह ग्यारह बजे से शाम पांच बजे तक चलेगी।
छत्तीसगढ़ राज्य लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित सहायक प्राध्यापक की परीक्षा में अनुपस्थित उम्मीदवार का साक्षात्कार के लिए चयन होने की शिकायत पूरी तरह गलत और निराधार पाई गई है। आयोग के परीक्षा नियंत्रक ने इस शिकायत की जांच कर प्रतिवेदन सौंप दिया है। राष्ट्रीय सुरक्षा सप्ताह के तहत कोरिया जिले के पटना स्थित सामुदायिक स्वास्थ्य केन्द्र में यातायात पुलिस द्वारा नेत्र और स्वास्थ्य परीक्षण शिविर का आयोजन किया गया। बीजापुर जिले में बासागुड़ा थाना क्षेत्र के मंडी मरका के जंगलों से सुरक्षा बलों ने एक जनमिलिशिया सदस्य को गिरफ्तार किया है। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन रायपुर द्वारा मिक्सोपैथी के विरोध में क्रमिक भूख हड़ताल की जा रही है। रायपुर में जारी इस हड़ताल में कई चिकित्सक शामिल हो रहे हैं। महासमुंद जिले की सांकरा पुलिस ने ग्यारह हजार रूपये कीमत के नकली नोटों के साथ एक आरोपी को गिरफ्तार किया है। बस्तर जिले में धान खरीदी के अंतिम दिन तक चौदह लाख छब्बीस हजार मीटरिक टन से अधिक की धान खरीदी हुई है। उपार्जित धान की मात्रा पिछले वर्ष से उन्नीस फीसदी अधिक है। जांजगीर चांपा जिले में अकलतरा के तरौद गांव में आज हुए एक सड़क हादसे में एक व्यक्ति की मौके पर ही मौत हो गई। और राजनांदगांव में प्रशासन पुलिस, प्रेस और पब्लिक के संयुक्त तत्वावधान में आयोजित पी फोर सद्भावना क्रिकेट टूर्नामेंट का कल समापन हुआ। खनिज विकास निगम के अध्यक्ष गिरीश देवांगन ने विजेता टीमों और प्रतिभागियों को पुरस्कृत किया। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। दुर्ग जिले में संचालित चंदूलाल चंद्राकर मेमोरियल निजी मेडिकल कॉलेज का शासकीय अधिग्रहण करेगी राज्य सरकार। मुख्यमंत्री ने कहा कि बेमेतरा जिले के गिधवा परसदा में अब हर वर्ष आयोजित किया जाएगा पक्षी महोत्सव। सीबीएसई की दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षाओं की तिथियों की घोषणा की गई और राष्ट्रीय महिला आयोग द्वारा छत्तीसगढ़ पुलिस को कोरोना महामारी और लॉकडाउन के दौरान मरीजों और प्रवासी मजदूरों की मदद करने के लिए सम्मानित किया गया। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।